हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं कोटक महिंद्रा बैंक के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर टू एफ वाई ट्वेंटी थ्री का रिजल्ट आ चुका है सामने, तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। कोटक महिंद्रा बैंक का आप लोगों के सामने रिजल्ट प्रेजेंटेड है, कंसोलिडेटेड रिजल्ट प्रेजेंट है और सारी अमाउंट रिजल्ट के अंदर करोड़ में बताई गई है। अभी यहाँ पर बात करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट और ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट है, जिसको कंपेयर करेंगे एक दूसरे से। कंपनी की इनकम की बात करें, interest and income and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर देखने को मिलता है seventeen thousand five hundred thirteen point zero two crore rupees का, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले बढ़ता हुआ नजर आ जाता है। कंपनी के यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करें, मतलब कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो यहाँ पर interest expense and operating expense को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर के अंदर twelve thousand six hundred twenty nine point one four crore rupees का देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले बढ़ा है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर से नेट प्रॉफिट की बात करें, टैक्स एंड एक्सपेंशनल आइटम काटने के बाद कंपनी के पास नेट प्रॉफिट कितना बच रहा है, तो कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यहाँ पर से three hundred sorry three thousand six hundred eight point one eight crore rupees का कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले बढ़ता हुआ नजर आ जाता है। कंपनी का रिजल्ट ओवरऑल यहाँ पर बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाता है। कंपनी के यहाँ पर से अर्निंग पर शेयर की भी बात करें तो कंपनी का ईपीएस भी बहुत ही अच्छी तरीके से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। आप लोग देख सकते हो eighteen point one seven rupees पर पहुंच चुका है, जो पिछले क्वार्टर के अंदर thirteen point eight eight rupees पर था। कंपनी के एनपीएस की बात करें तो ग्रॉस एनपीए परसेंटेज में देखें तो 2.09% पर है और नेट एनपीए यहाँ पर zero point zero, zero point six percent पर देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के एनपीएस भी धीरे धीरे कम होते हुए नजर आ जाते हैं। ये था यहाँ पर से कोटक महिंद्रा बैंक का रिजल्ट। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं कंपनी के शेयर में करना क्या चाहिए। इस कंपनी के शेयर में कुछ लेवल्स आप लोगों को मैं प्रेजेंट किया हूं, जो आप लोग देख सकते हो। एक तो यहाँ पर से 1985 रुपीज़ का लेवल है, जो इस कंपनी का रिसेंट यहाँ पर रजिस्टेंस है। मतलब कंपनी के शेयर में आप लोगों ने शॉर्ट टर्म के लिए खरीदा था, तो आप लोग अभी यहाँ पर से nine one thousand nine hundred eighty five rupees के लेवल्स के ऊपर कंपनी के शेयर में बिकवाली करके चल सकते हो। बाकी उससे यहाँ पर आप लोग मीडियम टर्म के टारगेट से लेना चाहते हो तो two thousand two hundred fifty six rupees का लेवल है, जहाँ पर कंपनी के शेयर में बिकवाली कर सकते हो, जो इस कंपनी का लाइफ टाइम हाई लेवल है, ठीक है। बाकी इस कंपनी के अंदर खरीदारी करने का लेवल सोलह सौ अस्सी रुपये के करीब देखने को मिलता है, तो ये एक यहाँ पर अच्छा खरीदारी करने का लेवल देखने को मिलता है। अभी यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर में यहाँ पर से जो ये कंपनी का शेयर ब्रेकआउट दे देता है, उन्नीस सौ अस्सी रुपये के करीब का जो लेवल है उसको ब्रेकआउट कर देता है, तो उसके बाद जब कंपनी का शेयर रिटेस्ट करना है तब आप लोग इस कंपनी के शेयर में खरीदारी करके चल सकते हो। उसके बाद ईजीली आप लोगों को बाईस सौ पचास रुपये के टारगेट यहाँ पर शॉर्ट टर्म में मिलेंगे और लॉन्ग टर्म में तो भाई आप लोग कोई भी टारगेट मत रख के चलो, लंबे समय में इस कंपनी के शेयर को होल्ड कर सकते हो, ठीक है। तो ये था हमारा व्यू इस कंपनी को लेकर, कोटक महिंद्रा बैंक को लेकर। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.